क्या वाकई जिसको हम दुख समझते हैं वो दुख है अगर यह सवाल पूछा जाएं तो आपके 50 प्रितिशत दुख तुरंट समाप्त हो जाएंगे अभी सिवग अगर आप यह सवाल पूछो कि जो दुख आपको है क्या वाकई दुख है जैसे एक लेड़ी है गर्बवती है डॉक्टर के पास गई है अब डॉक्टर लिख रहे हैं और वो वो लेड़ी एक-एक प्रॉलम बताते जा रही है कि कभी-कभी उल्टी का खैल आता है डॉक्टर लिखता ठीक है आगे सर में चक्कर होता है आगे पुछता है पेट में अचाना एक दरत पड़ता है अच्छा आगे बच्चा जो है हिलता है लात मारता है आगे एक-एक पुछते जा रहा है जब यह दस-पंद्रा बातें बदा दी तो डॉक्टर ने रिपोर्ट में लिखा पर्फेक्टली नॉर्मल लेड़ी ले कहा रहे इतनी तकलिवे मुझे इतने दुख और आप कहते हैं नॉर्मल अरह तुम बच्चा प्राप्त करने जा रही हो उसमें यह सिम्टम आने ही चाहिए तुम्हें जो चीज मिलने जा रही है उसके लिए यह दुख होना यह नॉर्मल चीज़ है नौकरी प्राप्त करने जा रहे हो तो दस जगह पर गेट आउट कहा जाएगा यह नॉर्मल है तो इंसान पूछे कि मैं क्या प्राप्त करने जा रहा हूं एक चीज जिसका प्राप्त करने जा रहे हो उसमें कुछ बाते होगी आस्मान से पृत्वी पर आये हो कुछ बाते होगी नॉर्मल है उस्तरी को बताया गया नौ मेहने बच्चे को पेट में रखकर जब उसको तुम बाहर सुस्त लाना चाहती हो तो कुछ प्यडाओं का होना नॉर्मल है वो रोग नहीं है वो दुख नहीं है जब ये बात समझ में आ जाए तो आप देखोगे कि इन दिनों जो आपको समझ्याएं है आप अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहते हो और समझ्याएं है वो नॉर्मल है जब पक्का हो गया पच्चास प्रतिशत समझ्याएं दुख देना बंद कर देगी जब पता ही चल गया कि ये नॉर्मल में ऐसा होता ही है तो पच्चास प्रतिशत खतम हो गया जैसे का समझ मिले तुरंट उसी वक्त हमारी समझ्याएं का समाधान हो सकता है सर्श्री जी द्वारा दिये गए इन सत्यसंदेशों के साथ साथ आप सर्श्री लिखित पुस्तकों का भी लाब ले सकते हैं ओनलाइन बुक्स ओर्डर करने के लिए हमारी विबसाइट है www.gethappithoughts.org झालइन बुक्स ओर्डर करें झालइन बुक्स ओर्डर करें